तो Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं ट्राइडेंट एलटीडी के बारे में। और गाइस हमने परसों ही और कल भी इस पर वीडियो बनाया था और मैंने बोला था कि गाइस हो सके तो बाय कर लो, क्योंकि काफ़ी बड़ा स्पाइक स्टॉक में देखने को मिलेगा और बिल्कुल आज वही हुआ, धमाका स्टॉक ने आज कर दिया है। तो गाइस कहाँ तक जाएगा ये स्टॉक, क्या आपने ख़रीदा है? जिन्होंने भी मेरे बोले हुए लेवल्स पे जिन्होंने भी इसे बाय किया होगा उन्होंने इसमें काफ़ी तगड़ा रिटर्न कमाया होगा गाइस। तो गाइस ट्राइडेंट एलटीडी काफ़ी तगड़े तरीके से बड़ा है और यहाँ पर काफ़ी बड़ा स्पाइक मिला है। और अभी देखा जाए तो हमारे टारगेट्स भी इसमें अपर साइड की ओर रहने वाले हैं गाइस। और अगर आपको अभी भी बाय करना है स्टॉक को तो देखना होगा, आपको लेवल्स का वेट करना होगा। बट यहाँ पर अगर देखा जाए तो अब स्टॉक नहीं रुकने वाला है। अभी ये स्टॉक बिल्कुल अपसाइड की ओर मोमेंटम इसने बता दिया है और ये बुल रन में भागने की पूरी कोशिश कर रहा है ट्राइडेंट एलटीडी। और काफ़ी न्यूज़ में स्टॉक चला था और आज देख सकते हो इसने बड़ा स्पाइक लगा दिया। सो गाइस नेक्स्ट मल्टीबैगर हम इसे कह सकते हैं, डिविडेंड बोनस काफ़ी कुछ है इस स्टॉक में। तो इस स्टॉक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करता है। बात कर रहे हैं ट्राइडेंट एलटीडी के बारे में। करंट प्राइस अगर देखा जाए स्टॉक का इकतालीस रुपये पर आज स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। एक रुपये पचानवे पैसे तक स्टॉक बढ़ा है। 4.99% के हिसाब से स्टॉक में ऊपर की ओर मोमेंटम हमें देखने को मिला है गाइस। बिल्कुल 5% के आसपास का मोमेंटम और दो रुपये के लगभग स्टॉक बढ़ा है। तो एक काफ़ी पॉजिटिव बात आ गई और जो शेयर होल्डर्स होंगे उनकी तो लॉटरी आज लग गई होगी। तो गाइस ट्राइडेंट में आज काफ़ी बुलिशनेस यहाँ पर देखने को हमें मिल रही है। बट अभी देखें चार्ट क्या कहता है। तो ब्रेकआउट कहाँ मिला, बाय करने के लिए हमने कहाँ पर आपको कहा था। तो गाइस बाइंग लेवल मैंने ए वाला आपको दिया था। तो अगर आप रिस्क लेना चाहते तो मैंने बाय लेवल यही दे दिया था। बट अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो अभी भी आपके लिए ए बाइंग लेवल यहाँ पर आपको नया बाइंग लेवल यहाँ पर मैं दे रहा हूँ। अभी भी जल्द कल जैसे ही मार्केट खुलता है तो बिल्कुल आप इसे खरीद सकते हो। स्टॉक में क्या कुछ हुआ है गाइस, यहाँ पर से स्टॉक ऊपर गया था और यहाँ पर से रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर रिजेक्शन मिला था, यहाँ पर फिर से स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर सपोर्ट लिया, फिर रिजेक्शन मिला, फिर यहाँ पर ब्रेकआउट इसने फाइनली दे दिया। अब होगा क्या, अब देख सकते हो स्टॉक या तो हो सकता है करंट यहाँ पर एक रैली में बढ़े या फिर हो सकता है रिट्रेस करने नीचे की ओर आए। रिट्रेस करता है नीचे की ओर तो आपको नीचे के लेवल्स पे बाय करना चाहिए और वही अगर इसे नीचे के लेवल पे आया तो यही से आपको यहाँ से भी आपको तगड़े रिटर्न्स मिल सकते हैं। कल स्टॉक जा सकता है बयालीस से तिरतालीस रुपये तक, बिल्कुल स्टॉक में तेज़ी रहने वाली है कल के दिन भी। तो गाइस यहाँ पर एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा था, मैंने प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखे होंगे और आपने उन लेवल्स के हिसाब से इसमें ख़रीदारी की होंगी तो बिल्कुल आपका पैसा बना होगा।
अगर आपका पैसा बिल्कुल बना होगा और लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखा जाए तो गाइस बिल्कुल स्टॉक में एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है खरीदारी करने के लिए। तो ब्रेकआउट मिल गया गाइस, अब बिल्कुल आप बाइंग की ओर जा सकते हो। सो गाइस आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ स्टॉक में हुआ है पाँच दिन में। पाँच दिन में ज़्यादा बढ़त हमें देखने को नहीं मिली थी, बट वही अगर देखा जाए आज ब्रेकआउट मिला और देख सकते हो स्टॉक कितना बड़ा है। पाँच दिन में सिर्फ जीरो पॉइंट नब्बे पैसे ही स्टॉक बढ़ा है टू पॉइंट ट्वेंटी फोर परसेंट के हिसाब से। अब बढ़ते आगे, ओपन कहाँ हुआ स्टॉक यहाँ पर देख सकते हो उनचालीस रुपये पैंतीस पैसे पर स्टॉक ओपन हुआ है, इकतालीस रुपये का हाई लगाया है, अड़तीस रुपये सत्तर पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। मार्केट कैप अगर देखें तो स्टॉक का बीस पॉइंट उनपचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप भी देखने को मिल रहा है। बीस पॉइंट उनपचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से तो बिल्कुल हमें लगता है कि ये मिड कैप स्टॉक है, मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में स्टॉक आता है। पी रेशियो 33.02 का पी रेशियो भी स्टॉक में नज़र आ रहा है। डिविडेंड की बात करें 1.32% का स्टॉक डिविडेंड भी देता है। अब बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स के हाई और फिफ्टी टू वीक्स के लो की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है गाइस वो forty three point thirty five rupees के आसपास का है और जो लो है यहाँ पर सेवन पॉइंट फोर्टी के आसपास का लो भी आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो forty two point thirty five percent का यहाँ पर हाई है और सेवन पॉइंट फोर्टी का यहाँ पर लो है। अब बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल्स की। रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो और thirty nine point seventy five का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है। सेकंड रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए फोर्टी पॉइंट फोर्टी फाइव रुपीज़ का है और जो थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है वो फोर्टी पॉइंट नाइन्टी रुपीज़ के आसपास का दिख जाएगा। अब बात करते हैं सपोर्ट लेवल्स की, थर्टी एट पॉइंट सिक्सटी का first support level, second support level thirty eight point fifteen का। और गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी सेवन पॉइंट फोर्टी फाइव का यहाँ पर थर्ड सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। और गाइस वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। वन वीक का तो कवर नहीं कर पाया गाइस मैं, यहाँ पर वन मंथ का देखें तो पॉजिटिव है six point sixty three percent, three months का ninety four point seventy seven percent, year on half का three hundred and fourteen point forty percent, one year का अगर देखा जाए four hundred and forty six sixty seven percent, one three years का देखें तो four hundred and ninety five point zero seven percent दिख जाएगा। तो प्राइस परफॉर्मेंस भी अगर देखा जाए तो काफ़ी पॉजिटिव यहाँ पर नजर आ रहा है। प्राइस परफॉर्मेंस के जो भी आंकड़े हैं वो भी बिल्कुल पॉजिटिव है। और गाइस वही अगर देखा जाए यहाँ पर क्या कुछ वॉल्यूम्स है तो खरीदारी भी तगड़ी हुई है गाइस। पाँच करोड़ के आसपास का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू देखने को मिल रहा है। वही इसके कंपैरिजन में अगर कल का ट्रेड वैल्यू अगर देखें तो थ्री करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और टू करोड़ के समथिंग की ही यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और गाइस वही अगर बात करें यहाँ पर वन वीक का एवरेज तो वन करोड़ के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और सेवेंटी एट लाख के समथिंग का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रहा है। और गाइस वन मंथ का एवरेज अगर देखा जाए तो थ्री करोड़ के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो बिल्कुल कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी और ट्रेड वैल्यू आज काफ़ी तगड़ा रहा है ट्रेड वैल्यू, और हो सकता है इसकी जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी हो फोर करोड़ के समथिंग भी हो, क्योंकि स्टॉक स्टॉक में आज काफ़ी तगड़ा मोमेंटम है और कल और बढ़त हमें इसमें देखने को मिल सकती है। सो अब बात करेंगे कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से क्या कुछ आंकड़े यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो 77 परसेंट लोगों की ओर से यहाँ पर कहा जा रहा है बाय कॉल, बिल्कुल बाय कॉल उनकी ओर से दिया जा रहा है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। और गाइस अगर देखा जाए तो छः परसेंट लोग ही है, छः प्रतिशत लोग ही हैं जो यहाँ पर कह रहे हैं सेल करने के लिए। सेल कॉल दिया जा रहा है छः प्रतिशत लोगों की ओर से। और गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेवेंटी परसेंट लोगों की ओर से यहाँ पर कहा जा रहा है होल्ड रखने के लिए। सत्रह प्रतिशत लोग कह रहे हैं होल्ड रखने के लिए। अगर गाइस आपने नीचे के प्राइस पे खरीदा है तो होल्ड रखिए, अगर आप कल खरीदना चाहते हो तो कल बिल्कुल आप बाइंग यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है बिल्कुल खरीद सकते हो। सो अब बात कर लेते हैं गाइस क्या कुछ रेवेन्यू स्टॉक ने जनरेट किए हैं 2017 से 2021 तक। 2017 में 4625 करोड़ का रेवेन्यू था, 2018 में चार हज़ार पाँच सौ उनसाठ करोड़ का रेवेन्यू था, 2019 में 5248 करोड़, 2020 की अगर बात करें 4727 करोड़ और 2021 में 4530 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू स्टॉक ने जनरेट किया है। और गाइस अब बात करते हैं नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट भी तगड़ा बढ़ा है, 2017 में 336 करोड़ है, 2018 में दो सौ पैंसठ करोड़, 2019 में तगड़ा बढ़ा तीन सौ इकहत्तर करोड़, 2020 में 343 करोड़ है और 2021 का अगर देखें 303 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट यहाँ पर जनरेट हुआ है। अब बात करते हैं क्या कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देख लेते हैं गाइस। तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर देखा जाए प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है 73.02% की होल्डिंग है यहाँ पर प्रमोटर्स की। एफ आई और डी आई की बात की जाए तो 2.14% की होल्डिंग है एफ आई और डी आई की। पब्लिक होल्डिंग है 21.99% और जो अदर्स की अगर बात की जाए 1.92% की होल्डिंग यहाँ पर अदर्स की भी देखने को मिल जाएगी। सो स्टॉक में काफ़ी दम है गाइस। वही अगर देखा जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न में तो यहाँ पर टॉप शेयर होल्डर्स Trident खुद है, Trident ग्रुप लिमिटेड जिनकी है 45 75% की होल्डिंग, मधुराज फाउंडेशन की है 26.90% की होल्डिंग और राजेंद्र गुप्ता की होल्डिंग है 0.22 और लोटस ग्लोबल फाउंडेशन की 0.16% के आसपास की होल्डिंग देखने को मिल रही है। और साथ ही पब्लिक होल्डिंग में बॉडीज कॉर्पोरेट 3.61%, Trident लिमिटेड की 1.04%, क्लियरिंग मेंबर्स एनआरआईज काफ़ी कुछ होल्डिंग है गाइस। बिल्कुल यहाँ पर म्यूचुअल फंड की होल्डिंग तो नहीं देखने को मिलेगी। स्टॉक में दम है, बिल्कुल आप इसे खरीद सकते हो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.